हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके साथ किचन के कुछ छोटे छोटे टिप्स शेयर कर रही हूँ जो आपके रोज़मर्रा के काम को बेहद ही आसान बना देंगे और आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो किस शहर किस देश से देख रहे हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए, जिससे मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं पहली यूज़फुल टिप। दोस्तों, जब कभी बच्चों के पेट में दर्द होने लगता है या फिर अचानक से हमारे ही पेट में दर्द होने लगता है, अजीब सा पेट में मरोड़ सा होता है, तो उसके लिए आप एक छोटा सा काम कर सकते हैं। आपके हाथों में ही दर्द को सही करने का उपाय है जिसे आप बिना दवाई खाए ही ठीक कर सकते हैं। तो आपको ले लेना है क्लोथ पिन और इस क्लोथ पिन को आपको इस उंगली में लगा देना है। देखिए, इस तरह से आप इसे लगा दीजिए। थोड़ी देर आप इसे ऐसे ही लगे रहने दीजिए। उसके बाद आप इसे निकाल दीजिए। उसके बाद फिर से आप इसे लगा दीजिए। दोस्तों, हमारे हाथों में एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है जिसे जब हम हाथ से दबाते हैं तो वो सही तरीके से नहीं दब पाता है, तो आप क्लोथ पिन से उस पर दबाव दे सकते हैं। इस तरह से जब आप क्लोथ पिन लगाएंगे तो उस पर दबाव पड़ेगा और जो आपका पेट दर्द है, पेट में मरोड़ हो रहा है, ऐंठन हो रही है, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। इसके लिए आपको कोई भी दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर पेट में ज़्यादा प्रॉब्लम है तब तो दवा लेनी ही पड़ेगी। लेकिन कभी-कभी हमारे पेट में ऐसे ही दर्द होने लगता है या फिर मरोड़ या ऐंठन होने लगता है, तो उस समय आप इस टिप को फॉलो करिए। आप पिन को लगाइए, फिर थोड़ी देर बाद निकाल दीजिए, फिर पिन को लगाइए और फिर थोड़ी देर बाद निकाल दीजिए। ऐसा थोड़ी देर करने पर आपका पेट दर्द बिल्कुल सही हो जाएगा। तो एक बार आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करिएगा, आपको ये टिप काफ़ी पसंद आएगा। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दोस्तों, चावल मीठा होने की वजह से इसमें बहुत ही जल्दी कीड़े और घुन लग जाते हैं, जिसे निकालना काफ़ी मुश्किल होता है। देखिए, ये चावल मैं अभी ही लाई थी, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, लेकिन इसमें देखिए घुन लग गए हैं। तो चावल में से इस कीड़े को निकालने के लिए मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ, जिससे ये घुन और कीड़े आसानी से बाहर निकल आएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ले लेना है एक नैपकिन पेपर और इस नैपकिन पेपर पर आपको डाल देना है नमक, हल्दी, दो लौंग और दो से तीन सूखी लाल मिर्च, जिसे हमें तोड़कर डालना है। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हमें ले लेना है एक टिक्की कपूर। अब इस कपूर की टिक्की को हमें तोड़कर इस पुड़िया में डाल देना है। देखिए, इस तरह हमें डाल देना है और नैपकिन को मोड़ते हुए सभी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। सभी चीज़ों को आपस में मिक्स हो जाने के बाद आपको इसे डाल देना है चावल के अंदर। तो चावल को लेने के बाद इसके बीचों बीच में आप इस नैपकिन को रख दीजिए।
अगर चावल की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप चावल में इसे मिक्स भी कर सकते हैं। देखिए, मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ कि इस चावल के अंदर कितने घुन लगे हुए हैं। आप इस कीड़े को क्या कहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। हम लोग इसे घुन बोलते हैं। देखिए, इस चावल के अंदर काफ़ी घुन लगे हुए हैं। अब जो ये हमने पुड़िया बनाई हुई है, इस पुड़िया को हम चावल के बीचों बीच में रख देंगे। इस तरह से इसे बीचों बीच में रखने के बाद हमें ढक्कन नहीं लगाना है, इसे हमें खुला ही छोड़ देना है। इस तरह से खुले रहने पर जो भी इसमें कीड़े घुन वगैरह हैं वो नीचे चले आते हैं। तो देखिए, दो से तीन घंटे में ही सारे कीड़े और घुन डिब्बे से निकलकर नीचे चले आए हैं। देखिए, सारे कीड़े नीचे आए हुए हैं। मैं आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ। तो इस तरह से जब आप चावल में पुड़िया को रख देंगी तो सारे कीड़े और घुन नीचे की तरफ चले आएंगे। और देखिए, चावल हमारा बिल्कुल साफ सुथरा हो गया, इसमें कोई भी कीड़े या फिर घुन नहीं है। तो चावल को सुरक्षित करने के लिए मैं आपके साथ टिप्स शेयर कर रही हूँ जिससे इसमें कीड़े या फिर घुन लगे ही ना। तो इसके लिए बहुत से लोग इसमें लाल मिर्च, तेज पत्ता वगैरह डालते हैं, मगर उसे डालने का सही तरीका उन्हें नहीं मालूम है। अधिकतर लोग इसे खड़ा ही डाल देते हैं, मगर इसे खड़ा ना डालकर इस तरह से तोड़कर डालिए। चाहे आप तेज पत्ता डाल रहे हो, सूखी लाल मिर्च डाल रहे हो या फिर अदर कोई भी चीज़ डाल रहे हो, उसे आप तोड़कर डालिए। इससे इसका असर ज़्यादा रहता है। अगर हम खड़ा ही डाल देते हैं तो उसका असर नहीं करता है। अब आप डिब्बे को बंद कर दीजिए। अब ये आपका चावल महीनों महीनों तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ये बिल्कुल सुरक्षित रहेगा, ना इसमें कीड़े लगेंगे ना ही घुन लगेगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो देखते हैं दूसरी टिप। दूसरी टिप है दोस्तों, किचन के इस तरह के लकड़ी के सामान को लेकर। अगर इसकी देखभाल हम अच्छे से नहीं करते हैं तो इसमें फंगस लग जाता है और फंगस लगने की वजह से लकड़ी फिर सड़ जाती है और हमारा सामान ख़राब हो जाता है। देखिए, इसमें सफ़ेदी सी लगी हुई है जो कि फंगस है। तो पहले आपको अपने लकड़ी के बर्तन को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है और उसके बाद किसी कपड़े से पोंछ देना है। उसके बाद आपको ले लेना है कॉटन और नारियल का तेल। इसकी जगह आप सरसों के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब कॉटन में हमें थोड़ा सा नारियल का तेल डाल देना है और अपने सभी लकड़ी के सामानों पर इसे लगा देना है। इसकी एक कोटिंग हमें लकड़ी के सामानों पर कर देनी है। इससे हमारा लकड़ी तो मजबूत होगा ही, इसमें कोई भी फंगस वगैरह भी नहीं पड़ेगा। हमारे दादा परदादा अपनी लकड़ी के लट को इसी तरह से तेल लगाकर रखते थे, जिससे उनकी लकड़ी बहुत ही मजबूत हो जाती थी। तो इस तरह से आप लकड़ी के सामानों में तेल लगाकर रखिए, ना तो इसमें फंगस लगेगा और ना ही सफ़ेदी आएगी और जो लकड़ी का सामान है वो भी काफ़ी मजबूत हो जाएगा। तो कैसी लगी आपको मेरी ये छोटी सी टिप, मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूज़फुल टिप।
दोस्तों, इस टिप के लिए ले लेना है हमें कोई भी पुराना पिलो कवर जिसका हम इस्तेमाल नहीं करते हैं या फिर जिसकी बेडशीट ख़राब हो गई है, तो पिलो कवर हम इधर उधर कर देते हैं। तो उसे इधर उधर ना करने की बजाय आप इसका बहुत ही अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास एक प्लास्टिक की बोरी पड़ी हुई थी। अगर आपके पास प्लास्टिक की बोरी नहीं है तो आप कोई भी प्लास्टिक की पॉलीथीन ले लीजिए और इसे आप पिलो कवर के अंदर डाल दीजिए। अगर पॉलीथीन छोटी है तो आप पिलो कवर को मोड़ दीजिए। उसके बाद सुई धागे या फिर सेफ्टी पिन की मदद से उसे टक कर दीजिए। तो मेरी बोरी बिल्कुल इसके साइज़ की थी, जिससे पूरे पिलो कवर में बोरी अच्छी तरह से सेट हो गई है। तो ये देखिए, हमारा ये बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइज़र बनकर तैयार हो गया है। अब इसका इस्तेमाल हम कहाँ पर करेंगे? दोस्तों, जब हम किचन में बर्तन को धुलते हैं तो उसे किचन स्लैब पर रखते जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे किचन स्लैब पर सफ़ेद सफ़ेद सा दाग पड़ जाता है और वो साफ भी नहीं हो पाता है और पूरा किचन स्लैब पानी पानी सा हो जाता है। या फिर हमारे पास इस तरह की जाली वाली टोकरी होती है जिसमें हम बर्तन रखते हैं, तो जाली से पानी टपकता जाता है, जिससे हमारा किचन स्लैब गंदा होता है और वहाँ पानी पानी सा हो जाता है। तो इसे हमें बार बार साफ करना पड़ता है। तो आपका किचन स्लैब गीला ना हो और इसमें दाग धब्बे ना पड़े, तो उसके लिए आप इस ऑर्गेनाइज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस पिलो कवर को यहाँ पर रख दीजिए, जहाँ पर आप बर्तन धुलकर रखते हैं वहाँ पर आप इस पिलो कवर को रख दीजिए। अब जब भी आप बर्तन धुलेंगे तो आप इस पिलो कवर पर रखती जाइए, जिससे इसमें जितना भी पानी होगा वो पिलो कवर सोख कर लेगा। और जो हमने इसमें प्लास्टिक की बोरी लगाई हुई है उसकी वजह से आपके किचन स्लैब पर एक बूंद भी पानी नहीं आएगा। या फिर इस तरह की टोकरी भी है तो उसके नीचे आप इस पिलो कवर को रख दीजिए, या बड़ी टोकरी हो या फिर छोटी टोकरी हो, किसी भी टोकरी के नीचे आप इस तरह के पिलो कवर को बनाकर रख दीजिए, जिससे वहाँ का सरफेस बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। देखिए, मैंने पिलो कवर पर ढेर सारे पानी डाला है, फिर भी किचन स्लैब हमारा बिल्कुल सूखा हुआ है। मैंने पिलो कवर पर ढेर सारे पानी डाला, लेकिन वो पानी नीचे तक नहीं गया और हमारा किचन स्लैब बिल्कुल सूखा सूखा सा है। तो कैसी लगी आपको मेरी ये छोटी सी टिप, मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूजफुल टिप। दूसरी टिप है दोस्तों, इस तरह की सब्जी को लेकर। जब हम लोबिया काटने बैठते हैं तो एक एक लोबिया को काटने में काफ़ी ज़्यादा समय जाता है, जिससे हमारा काफ़ी टाइम बर्बाद होता है। और सुबह के समय तो हमारे पास इतना समय नहीं होता है कि हम एक एक लोबिया को बैठकर काटें। तो इसके लिए मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ।
आपको सभी लोबियों को एक जगह सेट कर देना है। देखिए इस तरह से इसे लाइन में लगाते हुए चले जाना है, जिससे ये ऊपर नीचे न रहे, एक बराबर रहे। अब इसके ऊपर हमें लगा देना है एक रबड़ बैंड। तो इसका हमें एक बंडल सा तैयार कर देना है। इसी तरह से आप भिंडी या फिर इस तरह की जो भी सब्जियां हों उसे आप बंडल की तरह बना के एक साथ काट सकते हैं। अब इसमें हमें रबर बैंड लगा देना है। अब इसे हमें कट करना है। तो ऊपर वाले पार्ट को हमें कट करके अलग कर देना है। तो थोड़ा सा पार्ट जो कि गंदा है उसका हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, उसे आप काट कर अलग कर दीजिए। उसके बाद आप एक बराबर एक साथ लोबिया को कट कर लीजिए। इससे आपका समय भी बचेगा और आपका काम भी आसान हो जाएगा। तो रबर बैंड जहाँ तक था वहाँ पर लोबिया को आप कट कर लीजिए। उसके बाद आप रबर बैंड को फिर से पीछे कर दीजिए। उसके बाद आप इसे काटते चली जाइए, जिससे आपका काफ़ी समय बचेगा और सब्जी भी एक बराबर और एक साथ कटकर तैयार हो जाएगी। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। तो चलिए देखते हैं दूसरी यूज़फुल टिप। दोस्तों, जब हम कुकर में चावल या दाल बनाते हैं तो आप देखते होंगे कि कुकर के ऊपर इस तरह से पानी चला आता है, जिसकी वजह से हमारा कुकर गंदा हो जाता है, जिसे साफ़ करने में काफ़ी दिक्कत होता है। तो उसके लिए मैं आपके साथ एक छोटी सी टिप शेयर कर रही हूँ। आपको ले लेना है कुकर का ढक्कन। अब हम ले लेंगे पेपर बैग। ये बहुत ही आसानी से हमें बाज़ार में शॉपिंग करते समय मिल जाता है। तो आप कुकर के ढक्कन को पेपर बैग के ऊपर रख दीजिए। तो मैं इसे डबल काट रही हूँ, आप चाहे तो इसे सिंगल भी कट कर सकते हैं या फिर प्लास्टिक के बैग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं पेपर बैग का इस्तेमाल कर रही हूँ। कुकर के ढक्कन को रखने के बाद कुकर से थोड़ा सा बड़ा इस पर निशान लगा दीजिए। उसके बाद आप इसे कट कर लीजिए। इसे हमें सर्कल में कट कर लेना है। तो इसे मैंने थोड़ा सा बड़ा कट कर लिया है। अब इसे हम फोल्ड कर लेंगे और बीच में छोटा सा कट और लगा देंगे। देखिए इस तरह से हमें इसे छोटा सा कट और लगा देना है। देखिए इसके बीच में एक छोटा सा छेद हो गया है। अब इस पेपर बैग को हम लेंगे और कुकर के ढक्कन के ऊपर लगा देंगे। तो आपको सीटी को हटा देना है और जो बीच में हमने छेद किया है उसे आपको कुकर की सीटी के ऊपर लगा देना है। देखिए इस तरह से आपको ढक्कन के ऊपर पेपर बैग को लगा देना है। तो जब भी आप खाना बनाएंगी तो जो भी कुकर से पानी निकलेगा वो ढक्कन पर ना जाकर इस पेपर बैग पर आ जाएगा। इससे आपका कुकर बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। अब आप इस पेपर बैग को धुल दीजिए, धुल कर सुखा लीजिए और फिर से आप इसका दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए ये कितनी आसानी से साफ़ हो गया है। इस तरह से हमारा कुकर का ढक्कन नहीं साफ़ हो पाता है। तो जब भी आपको कुकर में खाना बनाना हो इस टिप को फॉलो करिए, इससे आपका कुकर बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। I hope आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आई होगी। आपको मेरी वीडियो में से कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.